Make a table and solve. फिर से हमको यहाँ पे एक टेबल बनाना है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। लेकिन मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को यहीं पे पॉज करें और इसे एक बार खुद से सॉल्व करने का कोशिश करें। तो आई थिंक आपने इसको थोड़ा सा ट्राई किया होगा, तो चलिए अब इसे मिलकर सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि एक बायोलॉजिस्ट था जो कि थोड़ा बहुत रिसर्च कर रहा था कि अगर वो ये होते हैं ना बीज वगैरह मधुमक्खी, उनको अगर वो डिफरेंट टाइप का जिसमें वैसे वैसे ड्रिंक्स पिलाए जिसमें कि शुगर मिला हुआ है, तो वो कितना हनी बना पाती हैं वैसे ड्रिंक्स पीकर। उसमें उसने एक रिसर्च किया और उसका यहाँ पे कुछ आया जिसके बारे में उस, उसने हमसे पूछा है। अब देखते हैं उसने हमसे क्या पूछा है। He takes 2 litres of drink A which contains 40% sugar. एक काम करते हैं, पहले हम यहाँ पे टेबल बना ही लेते हैं ताकि हमको इसको देखने में आसानी हो जाए। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि वॉल्यूम, कितना वॉल्यूम उसने चीज़ों का मिलाया है, उसमें कितना परसेंटेज शुगर है, परसेंट ऑफ शुगर वो हम यहाँ लिख देंगे, और एक्चुअली उसमें शुगर का अमाउंट कितना है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि volume of sugar, volume of sugar वो हम यहाँ पे देख लेंगे। ये हो जाएगा वॉल्यूम टोटल सॉल्यूशन का, वो ये वाला वो वॉल्यूम है, परसेंटेज ऑफ शुगर और वॉल्यूम ऑफ शुगर। पहला है हमारा ड्रिंक, कौन सा है, Drink A. ये Drink A की बात करते हैं तो मान लीजिए हम यहाँ पे लिख देते हैं Drink A. इसका वॉल्यूम कितना था, तो पहली बात उसने 2 लीटर लिया था इसका, 2 लीटर विच कंटेन्स 40% शुगर, यानी कि इसमें जो शुगर कंटेंट है वो है हमारा 40%। इस 2 लीटर का 40% जो होगा उसमें उतना शुगर मिला हुआ है। तो 2 लीटर का 40% कितना होता है, तो two times, two times forty by hundred, ऊपर और नीचे 10 से डिवाइड करूंगा तो ये हो जाएगा फोर बाई टेन और ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, एट बाई टेन यानी कि ज़ीरो पॉइंट एट लीटर। बाप रे <laughs> इस 2 लीटर में ज़ीरो पॉइंट एट लीटर शुगर मिला हुआ है। फिर हम आते हैं Drink B पे, Drink B, Drink B पे आते हैं। Drink B क्या है, उसने कहा कि adds 1.2 litre of Drink B. उसने इस Drink A में 1.2 लीटर, 1.2 लीटर इस Drink B का मिला दिया, लेकिन इस Drink B में कितना शुगर का परसेंटेज है वो हमें नहीं दिया हुआ है। और एक्चुअली अच्छा वो हमसे पूछ ही रहा है कि what is the percentage of sugar in Drink B, हमको वो बताना है। तो चलिए मान लेते हैं कुछ एक्स परसेंटेज जो है यहाँ पे वो इसमें शुगर का कंटेंट होगा। तो वॉल्यूम ऑफ शुगर कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो एक्स परसेंटेज है वो इस 1.2 लीटर का है, यानी कि 1.2 टाइम्स एक्स बाई 100 उसके अंदर शुगर का वॉल्यूम हो जाएगा। और इसका वैल्यू क्या होगा, तो अभी इसको ऐसे ही रखते हैं, ये हो जाएगा 1.2 एक्स बाई 100 यानी कि 0.012 एक्स के बराबर ये हो जाएगा इसमें शुगर का वॉल्यूम। तो जब उसने दोनों को मिलाया, जब उसने दोनों को ऐड किया, तो उसको मिल गया एक नया Drink सी। Drink सी। अब Drink सी के बारे में क्या जानकारी दी हुई है कि विच हैज़ 25% sugar कंटेंट। तो जैसे ही Drink सी मिलाएगा उसका वॉल्यूम तो हमें पता है, दोनों को हम जोड़ देंगे तो Drink सी का वॉल्यूम हो जाएगा। 2 और 1.2 होता है 3.2 लीटर, ये Drink सी का वॉल्यूम हो जाएगा। और इसमें 25% sugar कंटेंट है, इसका जो है 25% वो इसमें शुगर मिला हुआ है। तो इस शुगर की वॉल्यूम क्या होगी, चलिए वो तो हम पता कर ही सकते हैं। 3.2 का 25%, 3.2 का 25% हम देखते हैं। तो एक्चुअली में 25 बाई 100 दोनों 25 से डिविजिबल है, तो 25 वन से 25, 25 फोर से 100, तो ये हो जाएगा 3.2 बाई 4 यानी कि 4 वन ज़ा 4, ये हो जाएगा 0.8 यानी कि 0.8 लीटर्स, यानी कि इसके अंदर भी अभी भी 0.8 लीटर्स शुगर मिला हुआ है। अच्छा, तो ये तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लग रहा है, चलिए इसको आगे देखते हैं। तो अब मुद्दे की बात ये है कि इस तक 0.8 लीटर्स तक हम एक और तरीके से पहुँच सकते हैं। ये तो था कि उसमें कितना शुगर है और वो शुगर उसको इन दोनों ड्रिंक्स को मिलाने के बाद मिला। इस ड्रिंक में है 0.8 लीटर शुगर और इस ड्रिंक में है 0.012x इतना लीटर शुगर। तो अगर मैं इन दोनों को भी मैं अगर ऐड कर दूँ तो मुझे इतना शुगर तो मिलना चाहिए, यानी कि ये 0.8, 0.8 लीटर्स ऊपर वाला प्लस 0.012x ये नीचे वाला, इन दोनों का टोटल सम मुझे 0.8 लीटर्स यहाँ पे ये वाला मिल जाना चाहिए। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या होगी, तो खैर यहाँ पे देखने से ही लग रहा है कि इधर 0.8 है, इधर भी 0.8 है, यानी कि इसको अगर इसके बराबर होना है तो इस क्वांटिटी को ज़ीरो होना ही पड़ेगा और इसको ज़ीरो करने के लिए x की वैल्यू को ज़ीरो होना पड़ेगा। यानी कि जो उसने नया सोल्यूशन मिलाया था उसमें जो शुगर का कंटेंट था वो तो कुछ था ही नहीं, उसमें तो कोई शुगर मिला ही नहीं हुआ था। और आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ।
इधर है 0.8, इधर भी है 0.8, दोनों को बराबर होना है। दोनों बराबर तभी होंगे जब ये वाली चीज़ यहाँ पे ज़ीरो हो, और ये चीज़ ज़ीरो तभी होगी जब आप इस 0.012 को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करें, बाकी और किसी चीज़ से नहीं। यानी कि x की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो होनी चाहिए। यानी कि जो उसने फिर से Drink B मिलाई उसमें शुगर का कंटेंट तो कुछ था ही नहीं, यानी यहाँ पे परसेंटेज ऑफ शुगर जो है वो हो जाएगा ज़ीरो परसेंट। उसने सिर्फ उसमें पानी मिला दिया, 1.2 लीटर्स पानी मिला दिया, और फिर ताकि हमको ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिल गई थी।